स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। दुर्दम्य साहसी व्यक्तिमत्व Jaydeep Singh. आजकल प्रसार माध्यमों के सहजता से उपलब्ध होने से हमारे सुनने में आ जाता है या पढ़ने में आ जाता है कि आजकल दृष्टिहीन व्यक्ति अलग अलग क्रीड़ा क्षेत्रों में अपने नाम रोशन कर रहे हैं। आज भारत के पंतप्रधान आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने पैरालिंपिक तथा अन्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित होने वाली क्रीड़ा स्पर्धाओं में अपने देश के दिव्यांगों सहभागी करने के लिए प्रोत्साहन देना शुरू किया है। इसलिए कई दिव्यांग व्यक्ति ओलंपिक जैसी स्पर्धाओं में भी दृष्टिवान प्रतिस्पर्धियों से अच्छा प्रदर्शन कर भारत का नाम रोशन कर रहे हैं। विविध क्रीड़ा स्पर्धाओं में अनेकोंविध ऊंचाइयां प्राप्त कर दिव्यांग व्यक्ति अपना नाम दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों में दर्ज करवाकर अपने आप को अपने देश में भी प्रस्थापित कर रहे हैं। हम सुनी सुनाई बातों पर कितना ध्यान देते हैं और किस तरह से ऐसी खबरों का मूल्यांकन करते हैं, वह तो हर व्यक्ति पर ही निर्भर करता है। फिर भी हम सोचते हैं कि दृष्टिबाधितों के खेलों में कुछ बदल करवा कर तकनीक का सहारा लेकर या खेलने में आसानी हो इस तरीकों से युक्त बनाया जाता होगा। लेकिन हम कभी सोच ही नहीं पाएंगे साहसी प्रवृत्ति के खेल या उपक्रमों में हिस्सा लेकर दृष्टिबाधित व्यक्ति अपना नाम तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नामांकित कर ही रहे हैं, उसके साथ साथ अपने देश का गौरव भी बढ़ा रहे हैं। आज हम ऐसे ही एक व्यक्तिमत्व से परिचित होने वाले हैं, जिसे सुनकर आप सहजता से बोल उठेंगे, वाह रे पट्ठे, बहुत खूब, शाबाश। ऐसे ही दुर्दम्य साहसी व्यक्तिमत्व का नाम है श्री Jaydeep Singh, भारत के उभरते हुए जुडो के खिलाड़ी। आज का जमाना जैसे महिलाओं के प्रति दुर्व्यवहार करने के लिए बदनाम हो चुका है। हम लोग हमेशा बोलते रहते हैं कि आजकल महिलाओं को अपने आप से ही सशक्त होना चाहिए ताकि अपनी सुरक्षा खुद कर सके। यह सुरक्षा नीति अपनाने के लिए उन्हें जुडो कराटे जैसी कला सीख लेनी चाहिए तो आसानी से समर्थ बन जाएगी। लेकिन ये खेल सीखने के लिए शारीरिक क्षमता, लचीलापन, तेज रिफ्लेक्स एक्शन, सशक्त स्नायु और मानसिक एकाग्रता उस व्यक्ति के अंदर विकसित होनी चाहिए तो ही वह उसे आसानी से अपने जीवन शैली में ढाल सकता है। यह प्रशिक्षण प्राप्त करना हर किसी के बस की बात नहीं है। आजकल बहुत ज्यादा लाड प्यार से पली बड़ी हमारी कोमल बच्चियां तथा युवतियां यह परिश्रम सहन करने में कमजोर सिद्ध होती है।
हम माँ बाप यह देख पहले ही डर जाते हैं और नकारार्थी धारणाएँ बनाने लगते हैं कि इस प्रशिक्षण दौरान गलती से कुछ गलत हो गया तो जिंदगी भर के लिए मेरी बेटी को इसका खामियाना भुगतना पड़ेगा, इसलिए हम ऐसे प्रशिक्षण के लिए हमारी बेटियों को प्रस्तुत ही नहीं करते। कितना डर है हमारे अंदर इन साहसी क्रीड़ा खेल प्रणाली से। पंजाब के बलिया जिले के भीमहर गांव में एक किसान के घर जयदीप नामक बालक का चौथे अपत्य के रूप में जन्म हुआ। उस परिवार का उदरनिर्वाह होना मुश्किल हो रहा था। तब उनके पिताजी किसी नौकरी की तलाश में मुंबई आ गए। वह भांडूप नामक नगर में उन्हें एक बिल्डर के यहाँ नौकरी मिल गई और वे आस-पास की चाली में रहकर अपना गुजर बसर करने लगे। जयदीप बचपन से ही दृष्टिबाधित था, इसलिए उसे जरूरत से ज्यादा संरक्षण देकर संभाला जा रहा था। जब वह स्कूली शिक्षा लेने योग्य उम्र का हुआ तो उसे गांव के स्कूल में ही दाखिल करवा दिया गया। स्कूल में ना तो वह फलक पर लिखा हुआ पढ़ पाता, किताबें पढ़ पाता, नोटबुक में लिख सकता था, ना ही परीक्षा में प्रश्न पत्रिका पढ़कर उत्तर पत्रिका लिख पाता था। इसलिए जैसे तैसे उसको पहली कक्षा तक पढ़ाया गया। गांव में जयदीप की आंखों का इलाज शुरू ही था। आखिर वहां के विशेषज्ञों ने जयदीप को मुंबई में इलाज की सुविधा उपलब्ध हो सकती है ऐसी राय दी। अब इसके लिए उनके पिताजी जरूरी जानकारी जुटाने लगे। आखिरी में उन्हें डॉक्टर कुलीन कोठारी नामक नेत्रतज्ञ के बारे में पता चला। उससे इलाज करवाने हेतु वह परिवार भांडूप मुंबई में स्थलांतरित हो गया। जयदीप के पिताजी ने अपनी सारी पूंजी जुटाकर और लोगों से मदद प्राप्त कर इलाज करने की कोशिशें की। आखिर में डॉ कोठारी ने उन्हें हैप्पी होम स्कूल, वर्ली, मुंबई में दाखिल करने की सलाह दी। वहां जयदीप ने दाखिला लेकर अपना प्राथमिक तथा माध्यमिक शिक्षण पूरा किया। इस दौरान उन्हें शिस्तबद्धता, शारीरिक प्रशिक्षण और मैदानी खेलों में सहभागी होने के अवसर प्राप्त हुए। उसकी सुदृढ़ शारीरिक क्षमता से प्रभावित होकर उसे जुडो खेलने का भी मौका मिला। उसमें उसकी निपुणता देख स्कूल वाले हक्के बक्के हो जाते थे। इसलिए उसे प्रेरित करने के लिए विशेष प्रशिक्षक के द्वारा प्रशिक्षण दिया गया। इस वजह उसकी जुडो के प्रति और भी रुचि बढ़ गई। जयदीप ने आगे की कॉलेज की पढ़ाई जारी रखने के लिए मुंबई के रुइया महाविद्यालय में अपना नाम दाखिल करवा दिया। वहां जयदीप को दृष्टिवान प्रतिस्पर्धियों के साथ अपनी निपुणता को आजमाने के मौके मिले।
उनमें यश प्राप्त करने के उपरांत उसने और गहराई से प्रशिक्षण लेने हेतु National Sports Club of India, Grant Road शाखा की अकेडमी में अपना नाम दर्ज करवा दिया। वहां उसे शास्त्रीय तरीके से जुडो का सही प्रशिक्षण प्राप्त करने में मदद मिली। वहां उसे नामी गिरामी जुडो कोचेस का मार्गदर्शन भी प्राप्त हुआ। उनके नाम थे खुशनूर जिंजीना और कावज बिलिमोरिया। इनके द्वारा जयदीप को अपनी क्षमता बढ़ाकर योग्य प्रशिक्षण द्वारा तरक्की करने की प्रेरणा दी जाती रही, जिससे वह इप्पोन अकेडमी में नाम दर्ज करवाने योग्य बन गया। अब वह महाविद्यालयीन तथा आंतर विद्यापीठ जुडो स्पर्धाओं में दृष्टिवान व्यक्तियों के साथ प्रतिस्पर्धाओं में सहभागी होकर यशस्वी होता रहा। जयदीप ने कला शाखा में पदवी प्राप्त करने के उपरांत शारीरिक शिक्षक होने के लिए जरूरी पदविका प्राप्त करने हेतु अपना नाम दर्ज करवाकर उसे भी प्राप्त कर लिया। इस शिक्षण दौरान उसे योगा सीखने का भी मौका मिल गया, जिससे उसे एकाग्रता की मदद से अपने आप को शारीरिक तथा मानसिक क्षमताएं वृद्धिंगत करने में सफलता मिल गई। अब जयदीप जी को अनेक नामांकित स्कूलों में जुडो तथा शारीरिक प्रशिक्षक बनने के लिए आमंत्रित किया जाने लगा। उन्होंने गौरीदत्त मित्तल विद्यालय मुंबई, जागृति विद्यालय पुणे, नालंदा विद्यालय और सर जे जे विद्यालय में यह कार्य सफलता से किया। रुइया कॉलेज ने उन्हें जुडो कोच नियुक्त कर सेल्फ डिफेंस तकनीक सिखाने के लिए नियुक्त कर लिया। वहां जयदीप ने कई दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को भी आकर्षित कर उनमें जुडो के प्रति लगाव और रुचि निर्माण कर दी। उन्होंने उन्हें अधिक कुशलता तथा निपुणता प्राप्त करने के लिए भी जरूरी मार्गदर्शन दिया। जयदीप जी के मन में अंतर्राज्यीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित होने वाली जुडो की प्रतियोगिताओं में शामिल होने के ख्वाब उभरने लगे, इसलिए उन्होंने अपना नामांकन पोद्दार जुडो क्लब में कर दिया। वहां उन्हें कई अंतर्राष्ट्रीय कोचेस का मार्गदर्शन प्राप्त होने लगा। वहां भी जयदीप जी ने कई सारे दृष्टिबाधित व्यक्तियों को जुडो का प्रशिक्षण करने का मौका मिला। इस प्रक्रिया के दौरान वह अपनी श्रेष्ठता निर्विवाद रखने के हेतु अपनी कुशलता और निपुणता बढ़ाता ही रहा। सन 2011 में जयदीप जी इंडिया का जुडो में ब्लैक बेल्ट हासिल करने वाला पहला दृष्टिहीन व्यक्ति बना। इसके उपरांत जयदीप जी की उच्चाकांक्षा दिन ब दिन गगन की ऊंचाइयां नापते ही चली गई। यह जानकारी नीचे दी हुई है, जिसमें उन्होंने सराहनीय सफलता प्राप्त की।
एक, सन 2014 में ईचोन, साउथ कोरिया में जुडो स्पर्धा के पुरुष गुट में तीसरा क्रमांक प्राप्त हुआ। दो, सन 2015 में सेउल, साउथ कोरिया में आयोजित इप्सा वर्ल्ड कंपटीशन इन जुडो में शामिल होने का नामांकन प्राप्त हुआ। तीन, सन 2016 में साउथ अफ्रीका में आयोजित पहली पैरा कॉमनवेल्थ स्पर्धा में जुडो प्रतियोगिता में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। चार, सन 2017 में उसे नेशनल जुडो चैंपियनशिप में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। पाँच, सन 2017 में वियतनाम में आयोजित ओपन जुडो चैंपियनशिप कंपटीशन में शामिल होने का नामांकन प्राप्त हुआ। छह, सन 2018 में तुर्कस्तान में आयोजित दृष्टिबाधितों के लिए जुडो वर्ल्ड कप में शामिल होने का नामांकन प्राप्त हुआ। सात, सन 2018 में इंडोनेशिया में आयोजित तीसरी एशिया पैरालिंपिक प्रतिस्पर्धाओं में शामिल होने का नामांकन प्राप्त हुआ। आठ, सन 2018 में उसे नेशनल जुडो चैंपियनशिप में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। नौ, सन 2019 में साउथ कोरिया में आयोजित एशिया पैरालिंपिक प्रतिस्पर्धाओं में शामिल होने का नामांकन प्राप्त हुआ। वहां वह वरिष्ठता की सूची में सातवें स्थान पर चुन लिया गया। दस, सन 2019 में उसे नेशनल जुडो चैंपियनशिप में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। ग्यारह, सन 2019 से 2020 में उसे महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा बेस्ट स्पोर्ट्समैन इन जुडो के लिए शिव छत्रपति पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया गया। बारह, सन 2020 में उसे नेशनल जुडो चैंपियनशिप में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। तेरह, सन 2021 में उसे नेशनल जुडो चैंपियनशिप में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। चौदह, सन 2022 में उसे नेशनल जुडो चैंपियनशिप में सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। आज तक जयदीप जी ने कमाए हुए राष्ट्रीय सुवर्ण पदकों की संख्या 12 हो चुकी है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में सुवर्ण पदकों की संख्या दो और कांस्य पदकों की संख्या दो है। सोनी टीवी द्वारा सीजन दो के दरमियान एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी करेगा के अंतर्गत अंध व्यक्तियों को जूडो खेलने का प्रशिक्षण Jaydeep Singh के द्वारा दिया गया और उनकी एक स्पर्धा आयोजित की गई। उसमें उन्होंने तीसरा स्थान प्राप्त किया। Jaydeep Singh जी की यह सफलता हमें जरूर प्रेरित करेगी कि आज के जमाने में अपने बेटे बेटियों को जीने स्वयंपूर्ण बनाने के लिए हमें जरूर उन्हें कराटे और जूडो जैसे प्रशिक्षण देने चाहिए, जिससे उनका स्वास्थ्य, मानसिक संतुलन, मन की एकाग्रता और खतरे के वक्त स्वसुरक्षा की जुझारू वृत्ति अच्छी तरीके से विकसित होकर वे आज के समाज में बिगड़ी हुई परिस्थिति का सामना धैर्य के साथ करने में समर्थ हो। इतनी महान उपलब्धि हासिल करने वाले जयदीप जी अपने देश के पहले दृष्टिबाधित खिलाड़ी बन गए हैं।
जिसकी वजह से वे कई सारे दिव्यांगों को प्रशिक्षित कर उन्हें राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय तथा अंतरराष्ट्रीय स्पर्धाओं में सहभागी करने में सफल हुए हैं। इनसे प्रेरणा प्राप्त कर अपने देश के कई लोग स्वसुरक्षा प्राप्त करने में भी समर्थ हो गए हैं। जयदीप जी ने इस काल के दौरान अनेक महाविद्यालयीन स्तरीय, विद्यापीठ स्तरीय, राज्य स्तरीय प्रतिस्पर्धाओं में सहभागी होकर आज तक जो सुवर्ण पदके और दो कांस्य पदकों भी हासिल किया हुआ है। वे अपने शिक्षा दौरान रनिंग की स्पर्धाओं में भी हिस्सा लेकर सफलता हासिल कर चुके हैं। अपने जीवन काल के 35 वर्षों में उन्होंने अपनी दृष्टिबाधिता के बावजूद जो श्रेष्ठतम उपलब्धियां जुडो प्रतिस्पर्धाओं में प्रस्थापित कर अनेक दिव्यांगों को भी ऐसी स्पर्धाओं में सफलता से सम्मिलित कर लिया है। उसके लिए उन्हें महाराष्ट्र राज्य के खेल कूद मंत्रालय द्वारा आयोजित टेक्निकल कमेटी फॉर जुडो का अध्यक्ष पद प्रदान कर दिया है। वे आज नवयुवकों को संदेश देते हैं कि जिंदगी में कुछ पाना हो तो खुद पर एतबार रखना, सोच पक्की और कदमों में रफ्तार रखना, सफलता मिल जाएगी एक दिन निश्चित ही तुम्हें। बस खुद को आगे बढ़ने के लिए तैयार रखना। हम कह सकते हैं कि परिंदों को मिलेगी मंजिल एक दिन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं और वही लोग रहते हैं खामोश अक्सर ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। कौन कहता है कि आसमान में छेद नहीं हो सकता? एक पत्थर तबीयत से उछालो तो यारो। आज एक जयदीप हमारे बीच है, कल और कई होंगे जो सफलता की सीढ़ियां लांघ कर अपने देश का नाम रोशन कर देंगे। दृष्टिहीन व्यक्ति और वो भी खेल रहा है, जूडो जैसा खेल नहीं सिर्फ खेल रहा है बल्कि बन गया है दुनिया का चैंपियन। मुझे याद है मैं स्वयं मेरी जवानी में कराटे और जूडो खेल रहा था, तब कई सारों ने मुझे हिदायत दी थी कि भैया संभल के करो, अगर सीखते सीखते कुछ उल्टा सीधा हो गया तो जिंदगी भर पछताना पड़ेगा। यही धारणा दुनिया के अधिकतर लोगों की होती है। ऐसे में किसी भी दृष्टिबाधित व्यक्ति को यह खेल सीखकर स्पर्धाओं में हिस्सा लेकर जागतिक स्तर का मकाम हासिल करने की ऊर्जात्मक प्रवृत्ति जाग चुकी है। उसके बुलंद हौसले, अभूतपूर्व क्षमता, ऊंचे इरादे, जगत जेता बनने की काबिलियत और अटूट विश्वास के सामने उसकी दिव्यांगता कभी भी रोड़ा बनने का साहस ही नहीं कर सकती है। यही प्रतीत होता है कि Jaydeep Singh द्वारा हासिल की गई भव्य दिव्य उपलब्धियों से क्या उनका मनोबल, क्या उनकी खेल भावना से लगी लगन, क्या उनकी प्रसिद्धि प्राप्त होने की काबिलियत, क्या उनका अपनी कर्तृत्व क्षमता पर अजोड़ भरोसा, क्या उनका साहसों भरा जीवन जीने का प्रण और क्या उनका जीवन में ध्येय सिद्धि तक अग्रसर होते रहने का इरादा।
हर कोई अचंभित रह जाता है जब वे Jaydeep Singh के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं। Jaydeep Singh से अपने आप को ही नहीं आगे बढ़ा रहे बल्कि कई सारे दृष्टिबाधितों को अपने साथ लेकर, उन्हें प्रेरणा देकर, उन्हें जूडो के गुर सिखाकर, उन्हें विविध स्पर्धा और प्रतिस्पर्धाओं में शामिल कर और उनकी उपलब्धियां प्राप्त होने पर उनकी पीठ थपथपाते हुए आगे की ओर अग्रसर होने के लिए प्रेरित करते रहते हैं। आने वाले भविष्य काल में हमारा जयदीप जरूर नए गुल खिलाएगा। दिव्यांगों को इज्जतदार बनाकर प्रतिष्ठा प्राप्त करने वाला अपने देश का ही नहीं बल्कि सारी दुनिया का एक प्रणेता बन जाएगा। हम उस पल का इंतजार जरूर करेंगे। सामान्यों में असामान्यता हासिल करना कोई आसान बात नहीं, लेकिन जब Jaydeep Singh जैसा साहसी व्यक्तित्व हमारे साथ हो तो कोई भी ऊंचा मकाम हासिल करना नामुमकिन ही नहीं। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.